जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with Dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं।
हमारे देश में कुछ लोग हैं जो 2014 के बाद से ही ये ठान कर बैठे हैं और पब्लिकली बोले भी हैं और उन्होंने अपना संकल्प घोषित किया है। क्या किया है? उन्होंने अपना संकल्प घोषित किया है, हम modi की छवि को धूमिल करके रहेंगे। इसके लिए इन लोगों ने भांति भांति के लोगों को सुपारी दे रखी है और खुद भी मोर्चा संभाले हुए हैं। इन लोगों का साथ देने के लिए कुछ लोग देश के भीतर है और कुछ देश के बाहर भी बैठकर अपना काम कर रहे हैं।
आज ये साबित हो गया कि भारत के प्रधानमंत्री वास्तव में अनपढ़ प्रधानमंत्री हैं, गैर पढ़े लिखे प्रधानमंत्री हैं। भारत के प्रधानमंत्री वास्तव में नहीं चाहते कि उनकी डिग्री के बारे में देश के लोगों को पता चले। अपना प्रधानमंत्री बना रहे हैं, उसकी डिग्री क्या है पता नहीं चलना चाहिए। ये तो अजीब बात है। सीआईसी ने फैसला दिया कि भाई डिग्री बताओ, डिग्री दिखाओ। विश्वविद्यालय उसके खिलाफ हाईकोर्ट में गया, जुर्माना arvind kejriwal जी पे हो रहा है। ऐसे ऐसे बयान देते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी, A square B square T square, पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, जाके कनाडा में हंसी मजाक उड़वाते हैं भारत का। कभी कहते हैं नाली के गैस से चाय बना लो, कभी कहते हैं सिकंदर जब बिहार में आया था तो बिहारियों ने मार के भगाया था, कभी सिकंदर बिहार गया ही नहीं।
गुजरात हाईकोर्ट का कल ऑर्डर आया कि देश के लोग जो हैं वो प्रधानमंत्री जी की एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के बारे में जानकारी नहीं ले सकते।
इससे पूरा देश एक तरह से स्तब्ध है। डिग्री इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि डिग्री हो सकता है फर्जी हो, डिग्री हो सकता है नकली हो। अगर प्रधानमंत्री जी दिल्ली विश्वविद्यालय से पढ़े, गुजरात विश्वविद्यालय से पढ़े, तो गुजरात विश्वविद्यालय को तो सेलिब्रेट करना चाहिए कि हमारा लड़का जो है वह देश का प्रधानमंत्री बन गया। दिल्ली विश्वविद्यालय को तो सेलिब्रेट करना चाहिए कि वो वो उनकी डिग्री को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं।
सियासी तमाशे के तहत असली हो या नकली, पर साहिब की डिग्री का नए भारत में बज रहा ये डंका बहुत जहरीला साबित हो सकता है और 2024 के चुनाव तक ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi को काफी परेशान कर सकता है। दोस्तों, गुजरात हाई कोर्ट ने तो गजब ही कर दिया। जी हाँ दोस्तों, हाई कोर्ट ने काफी ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। दरअसल कोर्ट ने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi की बीए और एमए की डिग्री मांगने वाले दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगा दिया है। साथ ही सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के उस ऑर्डर को भी रद्द कर दिया है जिसमें उन्होंने दिल्ली और गुजरात यूनिवर्सिटीज के साथ ही प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भी पीएम की डिग्री केजरीवाल को दिखाने का ऑर्डर दिया था। दरअसल दोस्तों, arvind kejriwal सियासी बयानबाजी और तमाशे में नरेंद्र modi के जुमलेबाजी से भी आगे हैं। गुजरात हाईकोर्ट के जुर्माना लगाए जाने के बाद भी वो चुप बैठने वाले नहीं हैं, वो डिग्री का डंका बजाते रहेंगे। मतलब modi की डिग्री का मुद्दा और जोर शोर से उठाएँगे, क्योंकि जब जब ये मुद्दा उठेगा पीएम की साख पर सवाल उठेगा। वैसे आम आदमी पार्टी और arvind kejriwal को अगर लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की डिग्री फर्जी है तो वो उनके खिलाफ इलेक्शन कमीशन में झूठा हलफनामा दाखिल करने की शिकायत करें, क्योंकि प्रधानमंत्री का हलफनामा अगर झूठा साबित हो जाता है तो उनकी लोकसभा की सदस्यता रद्द हो जाएगी। इससे आम आदमी पार्टी और arvind kejriwal को सियासी बढ़त मिलेगी। तो दोस्तों, यहां पर मैं आपको बता दूं कि साल 2015 में दिल्ली के उस वक्त के मंत्री जितेंद्र सिंह तोमर की डिग्रियों की जांच के लिए bjp ने जमीन आसमान एक कर दिया था। फिर उसके बाद उनकी डिग्रियों की जांच हुई और डिग्रियां फर्जी पाई गईं। तोमर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हुई, उनका मंत्री पद चला गया, गिरफ्तार करके वो जेल भेजे गए। तो अहम सवाल ये है कि जब दिल्ली सरकार में मिनिस्टर रहे जितेंद्र सिंह तोमर की डिग्रियों की जांच हो सकती है, तो फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की डिग्रियों की जांच क्यों नहीं हो सकती? तो दोस्तों, दास्ताने डिग्री पर बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि एक ऐसी शख्सियत भी सियासी दुनिया में मौजूद है जिसने अपने बचपन में एक ऐसे स्टेशन पर भीख मांगी जो उनकी जवानी में बना।
उन्होंने ईमेल का इन्वेंशन यानी ईजाद होने के कई साल पहले ही ईमेल कर दिया था। उन्होंने नाली पर भगोना उलटकर गैस का प्रोडक्शन शुरू कर लिया और उससे चाय भी बना ली। उनकी डिग्री एंटायर पॉलिटिकल साइंस की है, जो पूरे मुल्क में कहीं नहीं पढ़ाया जाता है। उनकी डिग्री पर उनकी यूनिवर्सिटी का नाम फलाना यूनिवर्सिटी लिखा है। अब सबसे अहम और दिलचस्प बात यह है कि उनकी डिग्री कंप्यूटराइज है, लेकिन बेचारा कंप्यूटर तो दुनिया में उनकी डिग्री मिलने के करीब 10-12 साल बाद आया। उन्होंने बादलों के बीच से एयरक्राफ्ट उड़वा दिए और रडार पकड़ नहीं पाया। उससे भी दिलचस्प ये रहा कि उनके मुताबिक भारत की अल्ट्रा मॉडर्न फौज ने उनके इस पांच साल के बच्चे वाली गपबाजी स्ट्रैटेजी को अपनाते हुए उस पर अमल भी किया। उन्होंने तक्षशिला को बिहार में रख दिया और पटना वालों को सिकंदर से लड़वा दिया। उनके मुताबिक उन्होंने 35 साल तक भीख मांगी, लेकिन बीए और एमए भी कर लिया। उनके मुताबिक वो पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन उनके पास बीए और एमए की डिग्रियां मौजूद हैं। वो बचपन में तालाब में जाकर मगरमच्छ पकड़ लाते थे। तो दोस्तों, पिछले 9 सालों से इसी तरह की गप्पेबाजी, बिना सर पैर की बकवास, बेवकूफी भरे तमाम झूठे तमाशे लगातार चल रहे हैं और 140 करोड़ लोग न सिर्फ इसे झेल रहे हैं, बल्कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इन गप्पेबाजी पर यकीन भी करते हैं। अरे भैया, वाह वाही की खोल में ऐसा स्कैंडल कैसे झेल लेते हो? दिमाग नहीं फटता तुम लोगों का क्या? खैर दोस्तों, हकीकत यह है कि साहेब की डिग्री का डंका एक बार फिर बज रहा है। बेशक कोई भी कोर्ट ये फैसला कर दे या देश की संसद कानून पास कर दे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की डिग्री पर कभी कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा, लेकिन देश के लोगों के बीच अब ये तो चर्चा बनी ही रहेगी कि modi कितने पढ़े लिखे हैं और ये तमाशा केजरीवाल ने खड़ा किया है। सबसे अहम सवाल ये है कि नरेंद्र modi को अपनी डिग्री दिखाने में ऑब्जेक्शन क्या है? इस भारत में अगर अदना से गवर्नमेंट एम्प्लॉइज की डिग्री अगर फर्जी पाई जाए तो उसे नौकरी से बर्खास्त करके जेल भेज दिया जाता है। तो फिर मुल्क के सबसे ऊंचे पद पर बैठे प्रधानमंत्री अपनी डिग्री क्यों छुपा रहे हैं? दरअसल दोस्तों, अपनी पढ़ाई के बारे में कंफ्यूजन तो खुद नरेंद्र modi ने ही क्रिएट किया है।
ज्यादातर लोगों ने नरेंद्र modi का वो वीडियो देखा है जिसमें modi कह रहे हैं कि उनकी कोई पढ़ाई वढ़ाई नहीं हुई है। फिर एक दूसरे वीडियो में वो कहते हैं कि उन्होंने 35 साल तक भीख मांग कर खाया है। जाहिर सी बात है, डिग्री तो भीख में नहीं मिली होगी। नरेंद्र modi के बारे में जो किस्से कहानियां मशहूर हैं उनके मुताबिक वो महज 17 साल की उम्र में अपना घर छोड़कर बाहर निकल गए थे। तब तक उन्होंने सिर्फ 10वीं तक की पढ़ाई बड़नगर के गुजराती मीडियम के भागवताचार्य नारायणचार्य हाई स्कूल से पूरी करी थी। वो पास हुए या फेल, इसका भी कोई प्रूफ नहीं है। इंटर में उन्होंने एडमिशन तो लिया था, लेकिन इंटर पूरा किए बिना घर से चले गए थे। फिर वापस आकर modi ने दोबारा 12वीं पास करी या नहीं, ये जानकारी कहीं भी मौजूद नहीं है। अब दूसरी अहम बात मैं आप लोग को बता दूं कि नरेंद्र modi ने 2014 के लोकसभा चुनाव के पहले ये कभी नहीं बताया कि उनके पास बी और एमए की डिग्रियां हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव के दौरान दिए गए अपने हलफनामे के जरिए ही दुनिया को पहली बार पता चला कि नरेंद्र modi तो अच्छे खासे पढ़े लिखे हैं। 1983 में उन्होंने गुजरात यूनिवर्सिटी से आर्ट्स में मास्टर्स की डिग्री और 1978 में दिल्ली यूनिवर्सिटी से आर्ट्स में ही बैचलर्स की डिग्री हासिल करी है। दोस्तों, इस डिग्री मसले में सबसे बड़ी बात तो ये छुपाई जा रही है कि साल 2016 के अप्रैल में उस वक्त के सीआईसी यानी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के एम श्रीधर ने दिल्ली यूनिवर्सिटी और गुजरात यूनिवर्सिटी को पीएम modi को दी डिग्रियों के बारे में जानकारियां पब्लिक करने का इंस्ट्रक्शन दिया था। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन ने कहा था कि हालांकि चुनावी पर्चे में डिग्री के बारे में जानकारी देना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर कोई मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री की डिग्री के बारे में जानकारी हासिल करना चाहता है तो उसे पब्लिक करने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी और गुजरात यूनिवर्सिटी दोनों ने ही इसे देने से इनकार कर दिया। डिग्री की मार्कशीट मांगने पर गुजरात यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर एम एन पटेल ने तब इसे देने से मना करते हुए कहा था कि हम किसी भी स्टूडेंट की डिग्री या मार्कशीट किसी भी मीडिया या तीसरे शख्स को नहीं दे सकते हैं। कमाल की बात यह है कि अनऑफिशियल तरीके से दोनों डिग्रियों के फोटोज मीडिया में बाहर आ गए। bjp ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दिल्ली यूनिवर्सिटी की डिग्री की फोटो पत्रकारों को दिखाई। एक गुजराती अखबार ने एमए की डिग्री भी छाप दी। अब सबसे अहम बात यह है कि अगर मीडिया में आई नरेंद्र modi की दोनों डिग्रियां सही हैं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी को और गुजरात यूनिवर्सिटी को इसे सही मान लेने में आखिर दिक्कत क्या है? खैर दोस्तों, माइनॉरिटी कम्युनिटी से कागज पूछने वाले अपने कागज न जाने क्यों नहीं दिखा रहे हैं।
सियासी तमाशा ये है कि दिल्ली के सीएम ने पीएम की डिग्री मांगी, गुजरात यूनिवर्सिटी ने देने से मना कर दिया। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन ने डिग्री पब्लिक करने का ऑर्डर दिया। यूनिवर्सिटी ने सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के ऑर्डर को हाई कोर्ट में चैलेंज किया। हाई कोर्ट ने ऑर्डर रद्द कर दिया और केजरीवाल पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगा दिया। ये काफी अजीब फैसला है क्योंकि हर उम्मीदवार को अपने हलफनामे में डिग्री वगैरह की जानकारी देनी होती है और गलत जानकारी देने पर सजा का प्रोविजन भी मौजूद है। फिर किसी पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव की डिग्री मांगना क्राइम नहीं हो सकता है। दूसरी बात, कानूनी तौर पर अनपढ़ शख्स भी चुनाव लड़ सकता है। साथ ही कोई उम्मीदवार पढ़ा लिखा है या नहीं, ये जानना भी जनता का हक है। वैसे भी amit shah और अरुण जेटली दोनों ने मिलकर modi की एंटायर पॉलिटिकल साइंस की डिग्री पब्लिक कर दी थी, जो कहने के मुताबिक गुजरात यूनिवर्सिटी की है, लेकिन यूनिवर्सिटी को इसका वेरिफिकेशन करने में ना जाने क्या परेशानी है। वैसे कम से कम यूनिवर्सिटी को ये तो बता ही देना चाहिए कि उसने एंटायर पॉलिटिकल साइंस जैसा सब्जेक्ट दुनिया के एक ही स्टूडेंट को क्यों पढ़ाया। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।